Hello friends, welcome to our YouTube channel the edge of science. आज हम इस वीडियो में केमिस्ट्री के जो 18 क्वेश्चन लेके आए हैं वो class12 के chapter aldehyde, ketones and carboxylic acid से लिए गए हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके सीबीएसई बोर्ड एग्जाम पैटर्न पर बेस्ड हैं। इसमें आपको 14 objective type question plus 4 assertion reason type question देखने के लिए मिलेंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट हैं ही, आपके जो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जैसे आपका नीट का एग्जाम हुआ, जेईई का एग्जाम हुआ या आपका सीयूईटी का एग्जाम हुआ, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। <clears throat> क्वेश्चन में कहा जा रहा है which of the following compounds is most reactive towards nucleophilic addition reaction. क्या बताना है, इनमें से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के लिए सबसे ज्यादा रिएक्टिव कंपाउंड कौन सा है? कौन सा कंपाउंड बताना है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के लिए मोस्ट रिएक्टिव कंपाउंड बताना है। कंपाउंड आपको कौन कौन से दिए गए हैं? कंपाउंड आपको दिया गया है एसिटल्डिहाइड, दूसरा दिया गया है एसीटोन, तीसरा दिया गया है बेंजल्डिहाइड और चौथा दिया गया है एसिटोफिनोन। पूछा क्या गया है कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के लिए कौन ज्यादा रिएक्टिव है। देखिए पहली बात तो जो <clears throat> ALDEHYDE होते हैं आपके वो क्या होते हैं, वे कम रिएक्टिव होते हैं, सॉरी, जो KETONES होते हैं वो कम रिएक्टिव होते हैं ALDEHYDE से। ठीक है, किससे? ALDEHYDE से कम रिएक्टिव होते हैं कीटोन। <clears throat> पहली बात तो ये ध्यान रखेंगे। तो ये दोनों तो ऑप्शन में नहीं हो सकते, ठीक है, बी और डी ऑप्शन में नहीं हो सकता। अब ALDEHYDE ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, लेकिन ALDEHYDE भी कौन से ज्यादा रिएक्टिव होते हैं? जो एलिफेटिक होते हैं, एरोमेटिक नहीं, कौन से? एलिफेटिक। तो एलिफेटिक के साथ जो ऑप्शन बना हुआ है आपका वो कौन सा है? ऑप्शन ए है। तो A is the correct answer. इसका जो आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा? एसिटल्डिहाइड के साथ जाएगा, मतलब इथेनल इसका यूपीएससी नेम होता है, इथेनल के साथ जाएगा। ठीक है, next question number two, number two question आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? क्वेश्चन में कहा जा रहा है the correct order of increasing acidic strength, यानी कि जो चार कंपाउंड दिए गए हैं इनमें से एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आपको बताना है। अब देखो चार कंपाउंड कौन कौन से हैं। पहला जो कंपाउंड दिया गया है आपको, कंपाउंड दिया गया है कौन सा? पहला कंपाउंड दिया गया है, जैसे हम मान लें कि पहला क्या दिया गया है, पहला दिया गया है फिनोल, जो चार कंपाउंड दिए गए हैं उनमें से एक क्या है, एक तो है आपका फिनोल, ठीक है, OH। दूसरा कंपाउंड है इथेनॉल। इथेनॉल का फॉर्मूला होता है C H three C H two O H, ethanol sorry, ethanol का फॉर्मूला होता है C H three C H two O H. जो तीसरा दिया गया है वो दिया गया है क्लोरो एसिटिक एसिड, यानी कि C H two C L C O O H, और एक दिया गया है acetic acid C H three C O O H. आपको ऑर्डर लगाना है इंक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक है, कैसा order, increasing order, acidic character का इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको बनाना है यहां से। अब एसिडिक स्ट्रेंथ का जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है वो बनाने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली बात तो जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, यानी कि सी ओ ओ एच जो होता है, सी ओ ओ एच की जो का जो एसिडिक करेक्टर होता है सी ओ ओ एच का, वो अल्कोहल से ज्यादा होता है, यानी कि बॉन्ड ओ एच से ज्यादा होगा। तो पहली बात तो <clears throat> जहां भी सी ओ ओ एच है उनका एसिडिक करेक्टर ज्यादा होगा, तो इनका एसिडिक करेक्टर ज्यादा होगा और इनका एसिडिक करेक्टर क्या होगा, कम होगा। एक बात तो हमने ऐसे करके ये क्या कर लिया, दो जगह डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब आगे की बात क्या है कि सपोज that हम फिनोल और इथेनॉल की बात करते हैं तो इनमें एसिडिक करेक्टर किसका ज्यादा होगा। देखिए फिनोल का एसिडिक करेक्टर जो होगा वो ज्यादा होगा। कारण क्या है, क्योंकि फिनोल के ऊपर क्या, फिनोल में बेंजीन के ऊपर क्या आता है, OH आता है, और O के पास जो लोन पेयर होते हैं वो लोन पेयर किसको दे दिए जाते हैं, बेंजीन रिंग में चले जाते हैं उसको स्टेबलाइज करने के लिए, जिसकी वजह से यहां से हाइड्रोजन इजीली रिमूव हो जाता है, ठीक है। लेकिन फिनॉल के केस में ऐसा, सॉरी इथेनॉल के केस में ऐसा नहीं होता। तो इन दोनों में से जो ज्यादा जाएगा वो किसका जाएगा, वो जाएगा फिनोल का, इथेनॉल का कम, ठीक है। तो ऑप्शन जो बनेगा यहां से आपका, इनमें और देख लें बाकी बचे हुए कार्बोक्सिलिक में। देखिए अब C L B R I F ये जो करते हैं, ये F C L B R I क्या करते हैं, एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाने का काम करते हैं। तो एसिडिक एसिड जो है आपका, इसकी जो भी एसिडिक स्ट्रेंथ थी उसे थोड़ा सा इंक्रीज किसने कर दिया, इसने कर दिया, सी एल ने। तो यहां जाएगा ये ऑप्शन। कहने का मतलब इनमें सबसे कम किसका होगा, सबसे कम होगा इथेनॉल का। तो इथेनॉल का सबसे कम दो ऑप्शन में दिया हुआ है, बी में और सी में, है ना। अब यहां से भी क्या है, उसके बाद किसका होगा, फिनोल का, ये यहीं पर दिया हुआ है। उसके बाद किसका होगा, एसिटिक एसिड का होगा, उसके बाद क्लोरो एसिटिक एसिड का होगा, यानी कि यहां से जो ऑप्शन बनेगा सही वो कौन सा बनेगा, ऑप्शन सी यहां से बिल्कुल करेक्ट बनेगा, है ना। क्योंकि एसिटिक एसिड और क्लोरो एसिटिक एसिड में ये डिफरेंस है कि क्लोरीन जो आ गया है इसने एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर दिया है। Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इसमें क्या कह रहा है, <clears throat> इसमें कह रहा है Cannizzaro reaction is not given by, ठीक है, इनमें से कौन सा कंपाउंड ऐसा है जो कैनिजारो रिएक्शन नहीं देगा। देखो कैनिजारो रिएक्शन कौन देते हैं, कैनिजारो रिएक्शन ऐसे ALDEHYDES देते हैं, aldehydes having, sorry, aldehydes which do not have alpha hydrogen, ठीक है, जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है वो कैनिजारो रिएक्शन देते हैं। अब हम इसमें से वही ऐसा ही कंपाउंड छांट लें कि जिसके पास अल्फा एच है, जिसके पास अल्फा एच होगा वही कैनिजारो रिएक्शन नहीं देगा, ठीक है। मान लिया ये क्या है आपका, ये सी एच ओ ग्रुप है, सी एच ओ, और इसके पीछे जो कार्बन आता है ये कहलाता है अल्फा कार्बन, और इस पर जो हाइड्रोजन आएँगे ये कहलाएँगे अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, ऐसे। तो देखो यहाँ ये किससे जुड़ा हुआ है, जिस कार्बन से इससे जुड़ा हुआ है, इसकी वैलेंसी पूरी चार हो रखी है, एक दो तीन और चार, तो इसके पास तो अल्फा एच नहीं है। अब अल्फा एच नहीं है तो ये कैनिजारो रिएक्शन देगा। दूसरे में भी यहाँ बेंजीन पे हाइड्रोजन होता ही नहीं है तो ये भी कैनिजारो रिएक्शन देगा। और फॉर्मेल्डिहाइड में, ये फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला है, ये भी कैनिजारो रिएक्शन देगा। तो आपका जो एसिटल्डिहाइड है इसमें तीन अल्फा एच हैं, और जब अल्फा एच है तो ये कैनिजारो रिएक्शन नहीं देगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन डी के साथ। जो ALDEHYDE अल्फा हाइड्रोजन नहीं रखते हैं वो कैनिजारो रिएक्शन देते हैं, ठीक है, लेकिन इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है इसलिए ये कैनिजारो रिएक्शन नहीं देगा, ठीक है। तो आंसर जाएगा यहां से डी के साथ। I hope question आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिर से एसिडिक स्ट्रेंथ पे क्वेश्चन है। एक्चुअली क्या है, <clears throat> जो अमाइन और कार्बोक्सिलिक एसिड होता है आपका चैप्टर, इससे क्या होता है, एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ के क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, यानी कि यहीं से एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ का क्वेश्चन बनता है जो आपके INDUCTIVE EFFECT और RESONANCE EFFECT पर डिपेंड करता है। अब यहां से पूछा जा रहा है which of the following is the strongest acid, इनमें सब में स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है। देखिए पहली बात तो एसिडिक करेक्टर का पता कैसे लगेगा। एसिडिक करेक्टर क्या करता है, जिसपे अगर कोई कंपाउंड है उस पर अगर निगेटिव INDUCTIVE EFFECT इंक्रीज होगा तो एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, ये भी इंक्रीज होगा।
अगर पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT इंक्रीज होगा तो एसिडिक कैरेक्टर डिक्रीज होगा, ये ध्यान रखिए। मतलब पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एसिडिक कैरेक्टर और निगेटिव INDUCTIVE EFFECT के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका एसिडिक कैरेक्टर। <clears throat> अब देखिए बात किसकी करते हैं, सब में पहली बात तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। अब जब सब में कार्बोक्सिलिक ग्रुप है तब हमें ग्रुप की तो बात है ही नहीं कि कुछ, कि ग्रुप किस पर डिपेंड करता है। मैंने आपको एक और चीज बताई थी यहाँ कि C L, B R, I, N O two, F, O H, ठीक है, ये क्या करते हैं, एसिडिक कैरेक्टर को इंक्रीज करने का काम करते हैं। तो देखो इसमें भी सी एल आपको दिखाई दे रहा है बी ऑप्शन में भी, और इसमें भी सी ऑप्शन आप, सी एल आपको दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब इनका एसिडिक कैरेक्टर इन दोनों से ज्यादा हो जाएगा ए और सी से। अब बात आती है पहले तो <clears throat> ए और सी में किसका ज्यादा है, ऑर्डर भी बना लेते हैं हम यहीं से। ए और सी में किसका ज्यादा है, देखिए पहले वाले में ए वाले में ग्रुप है सी एच थ्री, तो इसका जो पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT है, पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT लगेगा क्योंकि alkyl group positive inductive effect show करता है, तो इसका जो INDUCTIVE EFFECT है, पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT, वो होगा कम। और इस पे ग्रुप क्या है, इथाइल ग्रुप है, तो इसका सी वाले का जो होगा पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT इसका क्या होगा, ज्यादा होगा। और जिसका पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT ज्यादा होगा उसका एसिडिक करेक्टर क्या होगा, कम होगा। यानी कि सबसे कम किसका होगा, इसमें सी का होगा, ठीक है, सी ऑप्शन का क्या होगा, सबसे कम। उससे ज्यादा किसका होगा, ए ऑप्शन का होगा। दो बातें तो ये पता लग गई, सॉरी सी का सबसे कम, साइन गलत बना दिया है, सी का क्या होगा, सबसे कम, और उससे ज्यादा किसका, ए का। अब बात आती है बाकी के जो दो बचे हुए ऑप्शन है इनको थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर दें, ठीक है। कौन कौन से हैं, एक तो बी ऑप्शन है, बी में क्या आ रहा है आपका, बी में आ रहा है C H three, C H, और सी एच के नीचे क्या है यहाँ सी एल और यहाँ सी ओ ओ एच। दूसरा क्या होता है, सी एच, यहाँ पर है सी एच टू और इसी पर क्या लगा हुआ है, इसी पर लगा हुआ है सी एल, फिर सी एच टू, फिर सी ओ ओ एच, ठीक है। कार्बन दोनों में बराबर है। तो आप लोगों को बताया था, देखिए जो INDUCTIVE EFFECT का हमारा वीडियो था वो अगर आपने देखा होगा तो उसमें बताया था कि जो INDUCTIVE EFFECT होता है वो डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है। सी ओ ओ एच की रेस्पेक्ट में सी एल जितना ज्यादा पास होगा एसिडिक करेक्टर उतना ही ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ क्या हो गया, सी ओ एच की रेस्पेक्ट में तीसरे नंबर पर है, तीसरे कार्बन पर है, तो इसका एसिडिक बिहेवियर क्या होगा, थोड़ा सा कम होगा। यानी कि सी ओ एच की रेस्पेक्ट में जितना पास आपका एसिडिक ग्रुप होगा, चाहे F C L B R I N O N O two O H, उतना ही एसिडिक करेक्टर क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा।
तो यहाँ अगर बात करें डी की तो डी आएगा तीसरे नंबर पे और सबसे ज्यादा जो होगा वो बी ऑप्शन वाले का होगा, बी का सबसे ज्यादा होगा, यानी कि B is the correct answer. B option का INDUCTIVE EFFECT सबसे, सॉरी बी ऑप्शन का एसिडिक बिहेवियर सबसे ज्यादा होगा, इसीलिए ये इन सब में स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है the conversion of, the conversion of a carboxylic acid to alpha bromo carboxylic acid using red phosphorus and bromine is a, यानी कि रिएक्शन की क्या बात की जा रही है, जो रिएक्शन यहाँ पे जिस रिएक्शन की बात की जा रही है वो क्या है, R R C H two C O O H. इसकी रिएक्शन किससे की जा रही है, इसकी रिएक्शन की जा रही है बी आर टू से, और किसकी प्रेजेंस में, रेड पी की प्रेजेंस में की जा रही है, लाल फास्फोरस की। तो क्या होता है यहाँ से, यहाँ से जो बनता है, जो कंपाउंड बनता है वो बनता है R C H B R C O O H plus H B R. ठीक है, अब ये कहा जा रहा है कि ये रिएक्शन है कौन सी, इस रिएक्शन का नाम बताना है। ठीक है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, Cannizzaro reaction, aldol condensation, Hell Volhard Zelinsky reaction, Kolbe reaction. तो यानी कि रिएक्शन किसकी है, कार्बोक्सिलिक एसिड की। ठीक है, तो कैनिजारो रिएक्शन क्या कौन देते हैं, कैनिजारो रिएक्शन देते हैं ALDEHYDES. कौन देते हैं, ALDEHYDES. और कौन से ALDEHYDES, जिनमें अल्फा एच नहीं होता। और किससे रिएक्शन करते हैं ये, एनएओएच से रिएक्शन करते हैं, अब वो भी कंसंट्रेट। ठीक है, अगर एल्डोल की बात करें तो ये भी कौन देते हैं, ALDEHYDE या कीटोन देते हैं। और किससे रिएक्शन करते हैं ये, ये रिएक्शन करते हैं एनएओएच से, लेकिन कैसे हुए एनएओएच से, डाइल्यूट से। लेकिन इनमें क्या होना चाहिए, अल्फा एच होना चाहिए। कैनिजारो में अल्फा एच नहीं होना चाहिए। कोल्बे रिएक्शन की बात करते हैं तो ये कौन देता है, ये देता है फिनोल। फिनोल की रिएक्शन होती है। ठीक है, तो ये जो रिएक्शन कहलाएगी आपकी हेल वोलार्ड जेलेंस्की रिएक्शन कहलाएगी। शॉर्ट में इसको एच वी जेड रिएक्शन के नाम से भी जाना जाता है, एच वी जेड रिएक्शन। ठीक है, कौन देते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड। और कौन से कार्बोक्सिलिक एसिड, जिनके पास अल्फा एच हो। ठीक है, ऐसे कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर आपसे कहा जाए क्या formic acid H C O H Hell Volhard Zelinsky reaction दे देगा, तो नहीं देगा, ध्यान रखना, ये हेल वोलार्ड जेलेंस्की रिएक्शन नहीं देता। बेंजोइक एसिड भी नहीं देता है। ठीक है, दोनों नहीं देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
कहा जा रहा है the reaction R C O O A G plus B R two in the presence of C C L four gives R B R plus A G B R plus C O two is called. इस रिएक्शन का नाम क्या है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। रिएक्शन का नेम बताना है आपको। देखो कोल्बे रिएक्शन तो अभी बताइए आपको कौन देता है, कोल्बे रिएक्शन देता है फिनॉल। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन तो सारे के सारे एरोमेटिक कंपाउंड देते हैं, मोस्टली कंपाउंड एरोमेटिक जो होते हैं वो इस रिएक्शन को देते हैं। ये रिएक्शन किससे होती है? ये रिएक्शन या तो C H three C L से कराई जाएगी या C H three C O C L से कराई जाएगी, किसकी प्रेजेंस में? एनहाइड्रस A L C L three की प्रेजेंस में। वुड्स रिएक्शन कौन देते हैं? ये देते हैं alkyl halide, alkyl halides. Wurtz reaction को कौन देते हैं? अल्काइल हैलाइड्स देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ तो अल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन हो रहा है। ये रिएक्शन क्या कहलाती है? ये रिएक्शन किसका एग्जांपल है? हुंड्स डीकर रिएक्शन का एग्जांपल है। जब सिल्वर सॉल्ट लिया जाता है एसिड का और उसकी रिएक्शन ब्रोमीन से कराई जाती है कार्बन टेट्राक्लोराइड के प्रेजेंस में, तो क्या बनता है? एल्काइल ब्रोमाइड बनता है। इस रिएक्शन को बोलते हैं Hunsdiecker reaction. Next question, mostly जो नेम रिएक्शन है, जो इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन है, वो सारी की सारी हमारे चैनल पर पड़ी हुई हैं। अगर आपने नहीं देखी तो सबकी वीडियो हमारे चैनल पर है, हमारी प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। और कुछ रिएक्शंस का, कुछ नेम रिएक्शंस का तो आपको, अ, जो लिंक है हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the IUPAC name of ethyl alpha methyl butyrate is, ठीक है, किसका? इथाइल अल्फा मिथाइल ब्यूटायरेट। देखो एल, इसका फॉर्मूला क्या होगा, सबसे पहले इसका फॉर्मूला बना लें। देखिए क्या कहा जा रहा है, ब्यूटायरेट यानी कि C H three single bond C H two single bond C H और सी एच के ऊपर क्या है सी एच थ्री और आगे क्या है C O O C two H five. ये फॉर्मूला बना। अब इसका नाम कैसे पढ़ाइए, ये पोजीशन हो गई आपकी अल्फा, ये हो गई बीटा, है ना। लेकिन पूछा जा रहा है यहाँ इसका नेम कैसा, आईयूपीएसी। तो आईयूपीएसी नेम लिखने के लिए क्या करेंगे, नंबरिंग यहां से करेंगे वन टू थ्री फोर। क्या नाम हो जाएगा, सबसे पहला नाम इसका लिखा जाएगा, इसका नाम क्या होता है, इथाइल, इथाइल, ठीक है, इथाइल। उसके बाद क्या होगा, टू मिथाइल, टू मिथाइल। उसके बाद क्या बोलेंगे हम, butanoate, B U T A N O A T E, butanoate, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन जा रहा है यहां से, यहां से जो ऑप्शन जा रहा है वो जा रहा है आपका option D. Option D is the correct answer. Next question, Ammonium acetate on heating gives, यानी कि अमोनियम एसीटेट को हम अगर हीट करते हैं तो हमें क्या मिलता है। देखिए अमोनियम एसीटेट का फॉर्मूला क्या होता है, अमोनियम एसीटेट का फॉर्मूला होता है C H three C O O N H four. इसको क्या कर रहे हैं हम, हीट कर रहे हैं। जैसे ही हीट करेंगे तो क्या बन जाएगा, C H three C O N H two बन जाएगा। ठीक है, रिमूव होगा आपका एच टू ओ। और ये जो कंपाउंड है C H three C O N H two, इसको बोलते हैं ethanamide, E T H A N A M I D E, ethanamide होता है इसका I U P S C name. लेकिन इसका इथेनामाइड तो कहीं ऑप्शन में दिया ही नहीं गया। इसे क्या बोलते हैं, इसका कॉमन नेम होता है एसिटामाइड। क्या बोलते हैं इसको, एसिटामाइड। इसमें ये जो ग्रुप है ये अमाइडिक ग्रुप है, C O N H two. I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, <clears throat> क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 9 आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको कई चीजें देखने के लिए मिल जाएँगी। देखिए कंपाउंड में पूछा गया है कि वीकेस्ट एसिड कौन सा है, है ना, लेकिन इसे मैं पूरा डिटेल में समझाऊँगा आप लोगों को, क्योंकि इसके साथ में मैं कई सारी चीजें बताऊँगा। पहला जो दिया गया है आपको, पहला दिया गया है बेंजोइक एसिड, दूसरा दिया गया है पैरानाइट्रोबेंजोइक एसिड, तीसरा मेटानाइट्रोबेंजोइक एसिड और चौथा जो दिया गया है वो दिया गया ऑर्थोनाइट्रोबेंजोइक एसिड। तो इसको हम दूसरे पेज पर एक समझाते हैं बिल्कुल ठीक से कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, है ना। पहला क्या दिया गया है, अगर हम पहला कंपाउंड आपको दिया गया है बेंजोइक एसिड, यानी कि बेंजीन पर सी ओ ओ एच, ये आपका फर्स्ट कंपाउंड है। सेकंड जो दिया गया है आपको वो दिया गया है पैरा नाइट्रोबेंजोइक एसिड, पैरा पर एन ओ टू। उसके बाद जो दिया गया है वो बेंजोइक एसिड दिया गया है, लेकिन एन ओ टू कहां पर है, मेटा पर, मेटा बेंजोइक एसिड। ठीक है, इसके बाद जो बेंजोइक एसिड दिया गया है इसमें ये एन ओ टू कहां पर है, ऑर्थो पर। ठीक है, ये हमने स्ट्रक्चर बना ली है। अब क्या करते हैं हम इसमें <clears throat> आगे की बात करते हैं। देखिए आप लोगों को पहले बता चुके हैं कि जो NO2 होता है, NO2, NO2 क्या होता है, एक एसिडिक ग्रुप होता है। क्या होता है NO2, एक एसिडिक ग्रुप होता है, यानी कि ये क्या करेगा, <clears throat> NO2 acidic behaviour को इंक्रीज करने का काम करेगा।
तो ये इसमें भी NO2 है, इसमें भी NO2 है और इसमें भी NO2 है। इनमें NO2 है तो इनका एसिडिक बिहेवियर क्या होगा, वो बेंजोइक एसिड से ज्यादा हो जाएगा। सपोज दैट हमने इसको नाम दे दिया ए, इसको दे दिया बी, इसको दे दिया सी और इसको दे दिया डी। ठीक है, पूछा तो गया है क्वेश्चन में, क्या पूछा गया है क्वेश्चन में, तो पूछा गया है कि वीकेस्ट कौन सा होगा, लेकिन हम क्या बता रहे हैं, सबका ऑर्डर लगा रहे हैं, इससे आप बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। देखिए तो यहां सबसे कम किसका हो जाएगा, सबसे कम तो हो जाएगा ए का। ए का क्या हो जाएगा, ए का हो जाएगा सबसे कम बेंजोइक एसिड का। अब बचे तीनों जिनमें NO2 जुड़ा हुआ है। तो देखिए COOH के केस में एक इफेक्ट पड़ता है जिसे क्या बोलते हैं, ऑर्थो इफेक्ट। क्या होता है इफेक्ट ये कि अगर COOH की रेस्पेक्ट में ऑर्थो पोजीशन पर कोई ग्रुप अटैच होगा तो उसका एसिडिक बिहेवियर सबसे ज्यादा होगा। अब यहां क्या है, लास्ट वाले में COOH की रेस्पेक्ट में NO2 ortho position पर है, ठीक है, और ऑर्थो पोजीशन पर है तो यहां ऑर्थो इफेक्ट लगेगा। एक बात का बिल्कुल खास ध्यान रखना है कि ऑर्थो इफेक्ट जो लगता है केवल वो NO, COOH के केस में ही लगता है। तो सबसे ज्यादा जो हो जाएगा वो किसका हो जाएगा, डी वाले का। अब बात करते हैं कि मेटा का ज्यादा होगा या पैरा का ज्यादा होगा। तो पैरा वाले का ज्यादा हो जाएगा, यानी कि बी वाले का ज्यादा हो जाएगा मेटा वाले से। कारण मेटा पोजीशन पर आपका RESONANCE EFFECT नहीं लगता है। मेटा पोजीशन एक ऐसा, ऐसी पोजीशन होती है जिसपे क्या होता है, आपका RESONANCE EFFECT नहीं लगता है। तो इनमें सबसे ज्यादा तो हो जाएगा डी का, उससे कम होगा बी का, उससे कम होगा सी का और सबसे कम होगा ए का। अब देख लीजिए क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा था। क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि सबसे कम किसका होगा। क्वेश्चन में आई थिंक यही पूछा जा रहा था कि सबसे कम, हाँ, वीकेस्ट एसिड कौन सा होगा। तो जो आपका आंसर है, आंसर किसके साथ जाएगा, आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ, बेंजोइक एसिड का यहाँ सबसे कम होगा। अगर पूछा जाता सबसे ज्यादा किसका होगा तो सबसे ज्यादा होता आपका डी वाले का, ऑप्शन डी का सबसे ज्यादा हो जाता, क्योंकि यहाँ ऑर्थो इफेक्ट अप्लाई हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है <clears throat> hydrolysis of HCN gives, यानी कि हम HCN का हाइड्रोलिसिस करें तो आपको क्या मिलेगा। ठीक है, HCN का hydrolysis, HCN hydrogen cyanide का अगर हम हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या मिलता है, तो इसके हाइड्रोलिसिस पर जो मिलता है वो मिलता है आपको HCOOH, ये बनता है, और प्लस क्या बनता है, प्लस एक बनता है NH3 अमोनिया। ठीक है, और इसी कंपाउंड का नाम क्या है, इसी का नाम है फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड। ठीक है, इसी को हम क्या बोल देते हैं, आईयूपीएसी नेम मिथेनोइक एसिड भी इसी को बोल देते हैं। आईयूपीएसी नेम होता है मिथेनोइक एसिड या कॉमन नेम होता है फॉर्मिक एसिड। तो ऑप्शन यहां से जाएगा डी के साथ, D is the correct answer. Next question नंबर इलेवन क्वेश्चन है, क्या पूछा जा रहा है इसमें? इसमें पूछा है carboxylic acids are reduced by red phosphorus and H I to give. अगर इनका रिडक्शन रेड फॉस्फोरस और एच आई से करा दें तो प्रोडक्ट में क्या बनेगा? देखिए यहाँ भी रिएक्शन करके दिखा रहे हैं कि आपका आर सी ओ ओ एच है, अगर इसका रिएक्शन करा देते हैं सिक्स एच आई से, ठीक है, किसकी प्रेजेंस में? रेड पी की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं, रेड पी की प्रेजेंस में, तो पहली बात तो रिएक्शन 473 केल्विन पर होती है और आगे जो बनता है वो बनता है R C H three plus क्या बनता है, प्लस बनता है आपका टू एच टू ओ और प्लस क्या बनता है, प्लस बनता है थ्री आई टू। ठीक है, क्या कहा जा रहा है, का, ये कहा जा रहा है कि बनेगा क्या, तो ये प्रोडक्ट बना है और ये क्या है आपका एक एल्केन है। क्या है, एक एल्केन। तो यहाँ से जो आंसर जाएगा वो एल्केन के साथ जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट आंसर होगा। A is the correct answer, alkane. Next question number twelve, twelve में कहा जा रहा है <clears throat> bond COOH group can be converted to bond NH2 group by, यानी कि सीओओएच से जो आपका जैसे आर सीओओएच है, इससे क्या बदल रहा है, किसमें बदल रहे हैं इसको, आर एन एच टू में, आर एन एच टू में। ठीक है, तो कौन सी रिएक्शन होगी? देखिए सबसे पहले किसकी बात करते हैं हम, अगर बात करते हैं क्लेजन कंडेंसेशन की, तो क्लेजन कंडेंसेशन किसमें देखने के लिए मिलता है, क्लेजन कंसंट्रेशन, कंडेंसेशन देखने के लिए मिलता है ईस्टर्स में, ईस्टर्स। ठीक है, ईस्टर्स में होता है। क्या होता है, इसके टू मोल्स जो होते हैं वो कंडेंस्ड हो जाते हैं, इसके टू मोल्स क्या हो जाते हैं, कंडेंस्ड हो जाते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम, क्लेजन कंडेंसेशन बोलते हैं। नेक्स्ट क्या आती है, नेक्स्ट आती है पर्किन रिएक्शन। पर्किन किसमें देखने के लिए मिलती है, पर्किन रिएक्शन आपको देखने के लिए किसमें मिलेगी, पर्किन रिएक्शन देखने के लिए मिलेगी आपकी बेंजेल्डिहाइड में। किसमें, बेंजेल्डिहाइड, बेंजेल्डिहाइड। और किससे रिएक्शन करता है, एसिड एनहाइड्राइड से, एसिड एनहाइड्राइड। तेरे सूत्रों
खराब बनी।
इसके जो मोल्स हैं कितने होंगे, यहाँ बेंजेल्डिहाइड की बात करते हैं तो बेंजेल्डिहाइड का भी एक ही मोल रहता है और एसिटिक एसिड एनहाइड्राइड का भी एक ही मोल रहता है। तो ये करते हैं पर्किन रिएक्शन।
अगर हम बात करते हैं कैनिजारो रिएक्शन की, तो कैनिजारो रिएक्शन कौन देते हैं? वो देते हैं ALDEHYDES. ALDEHYDES के भी कितने मोल? 2 मोल्स, ठीक है। और कौन सा ALDEHYDE? जिसमें अल्फा एच ना हो, अल्फा हाइड्रोजन एटम ना हो। और कौन करता है रिएक्शन? यहाँ NaOH करता है। लेकिन पूछा जा रहा है कि COOH को NH2 में, यानी कि RCOOH को NH2 में चेंज कौन कर सकता है? तो देखिए पहले ये रिएक्शन करते हैं, इसमें कौन करता है? हाइड्रोजोइक एसिड की रिएक्शन कराते हैं। हाइड्रोजोइक एसिड होता है N3H। किसकी प्रेजेंस में रिएक्शन होती है? कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी। आगे क्या बनेगा आपका? RNH2 बनेगा, CO2 बनेगा और N2, ये कंपाउंड बनेंगे, <clears throat> ठीक है। तो ये रिएक्शन जो कहलाती है आपकी, ये कहलाती है स्मिट रिएक्शन, यानी कि ऑप्शन जो जाएगा यहां से वो किसके साथ जाएगा? ऑप्शन बी के साथ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, कहा जा रहा है alpha hydroxy acetic acid is also known as. Alpha hydroxy acetic acid जो होगा उसका दूसरा नाम क्या होगा? देखिए कौन सा है अल्फा हाइड्रोक्सी एसिटिक एसिड, यानी कि C H two C O O H, और इस पर क्या आ जाएगा? इस पर आ जाएगा ओ एच, ठीक है। क्या आ जाएगा इस पर? ओ एच। इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे अल्फा हाइड्रोक्सी एसिटिक एसिड। पूछा जा रहा है इसका दूसरा नाम क्या होता है? इसका जो दूसरा नाम होता है वो होता है लैक्टिक एसिड। किसका फॉर्मूला है ये? लैक्टिक एसिड का फॉर्मूला है, ठीक है। अगर इसका आईयूपीएसी नेम पूछेंगे तो इसको बोलते हैं two hydroxy, two hydroxy ethanoic acid, ethanoic acid, ये होगा इसका आईयूपीएसी नेम, ठीक। तो ऑप्शन जाएगा सी के साथ। Next question, question number 14, the reagent which does not react with, with both acetone and benzaldehyde. कौन ऐसा है जो एसीटोन और बेंजल्डिहाइड के साथ रिएक्शन नहीं करेगा? देखिए अगर सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड की बात करते हैं तो ये तो रिएक्शन करता है, फिनाइल हाइड्रोजीन भी रिएक्शन करता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट भी रिएक्शन करता है। जो आपका फेलिंग सॉल्यूशन है वो रिएक्शन नहीं करता, क्योंकि जो फेलिंग सॉल्यूशन है वो रिएक्शन किससे करता है? वो रिएक्शन करता है एलिफेटिक, एलिफेटिक ALDEHYDE से, एलिफेटिक ALDEHYDE से रिएक्शन करता है। किससे नहीं करता? दो चीजों से नहीं करता। किससे नहीं करता? एक तो एरोमेटिक ALDEHYDES और जितने भी कीटोन होते हैं चाहे वो एरोमेटिक हो चाहे एलिफेटिक हो, तो और किससे नहीं करता, कीटोन से। यानी कि जो KETONES होते हैं और एरोमेटिक ALDEHYDE होते हैं वो फेलिंग टेस्ट नहीं देते हैं। कौन नहीं देते? एक तो आपके एरोमेटिक ALDEHYDES, और कौन नहीं देते? KETONES नहीं देते हैं। तो यहाँ से जो ऑप्शन जाएगा सी के साथ जाएगा। I hope आपको सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके एजर्शन रीजन के हैं। देखो एजर्शन में, एजर्शन रीजन में क्या कहा जा रहा है, in the following questions a statement of assertion followed by a statement of a reason is given. Choose the correct answer out of the following choices. पहला जो क्वेश्चन, पहला जो कहा जा रहा है, पहले में क्या कहा जा रहा है, assertion and reason. Assertion and reason both are correct statement and assertion, sorry, reason is the correct explanation of the assertion. दूसरे में क्या कहा जा रहा है, बोथ आर रॉन्ग। तीसरे में कहा जा रहा है assertion correct, reason is wrong. चौथे में कहा जा रहा है assertion is wrong statement but reason is correct. ठीक है, तो ये आपको I think याद हो ही गए होंगे। देखो पहले में क्या है, अ, कि दोनों के दोनों होंगे तो करेक्ट और एक्सप्लेनेशन भी सही होगा। दूसरे ऑप्शन में है कि दोनों के दोनों गलत होंगे। तीसरे में असर्शन सही होगा, रीजन गलत होगा, और चौथे में असर्शन गलत होगा, रीजन सही होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कह रहा है पहला, देखो पहला क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन असर्शन में, formaldehyde is a planar molecule. ठीक है, देखो फॉर्मेल्डिहाइड की अगर स्ट्रक्चर बनाए तो फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है एच सी एच ओ, और स्ट्रक्चर क्या बन जाएगी, H single bond C double bond O single bond H. तो यही जो स्ट्रक्चर होती है यही क्या होती है, प्लेनर होती है। बिल्कुल सही बात है, यानी कि असर्शन हमारा सही है। अब दूसरे में क्या कह रहा है, it consist sp2 hybridization carbon atom, sp2 hybridized carbon atom. ये भी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि जब कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा होता है तो उसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp2। ठीक है, और sp2 hydrogen होने, हाइड्रो, अ, sp2 hybridization होने की वजह से ये जो मॉलिक्यूल है ये प्लेनर है। ठीक है, तो आपका रीजन भी सही है। अब, अ, जो असर्शन है उसका सही एक्सप्लेनेशन रीजन में है, इसलिए ऑप्शन जो जाएगा यहाँ से वो ए करेक्ट होगा। यहाँ से जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो कौन सा बनेगा, A, A is the correct answer.
Next question number two, two में असर्शन में क्या कहा जा रहा है? Alpha hydrogen atom in carbonyl compound is less acidic, यानी कि जो आपके अल्फा हाइड्रोजन एटम होते हैं कार्बोनिल कंपाउंड में वो क्या होते हैं? लेस एसिडिक होते हैं। ठीक है, लेस एसिडिक होते हैं, ये बात यहाँ कही जा रही है। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता। जो अल्फा हाइड्रोजन एटम होते हैं कार्बोनिल कंपाउंड में वो लेस नहीं, क्या होते हैं? मोर एसिडिक होते हैं। तो पहली बात तो आपकी असर्शन तो हो गया है गलत। <clears throat> अब बात करते हैं रीजन की। रीजन में क्या कहा जा रहा है? The anion formed after the loss of alpha hydrogen atom is resonance stabilized. ठीक है, जो एनायन फॉर्म होते हैं किसके? लॉस ऑफ हाइड्रोजन एटम के बाद वो क्या होते हैं? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होते हैं, यानी कि ये बात जो है वो बिल्कुल सही है। और अगर ऐसा बन रहा है कि एजर्शन गलत और रीजन सही, तो ऐसा जो ऑप्शन था आपका, आपके पास कौन सा ऑप्शन था? तो ऐसा डी ऑप्शन था, देख लीजिए आप। ऐसा ऑप्शन कौन सा था? डी, जिसमें एजर्शन गलत था और रीजन सही था, उसको क्या नाम दिया था हमने? ऑप्शन डी नाम दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, असर्शन में क्या कहा जा रहा है? Aromatic aldehydes and formaldehydes undergo Cannizzaro reaction. Aromatic aldehydes कौन से होते हैं? एरोमेटिक ALDEHYDE की बात होगी तो किसकी बात चलेगी? बेंजल्डिहाइड की, यानी कि बेंजीन के ऊपर सीएचओ। बेंजीन के ऊपर अगर सीएचओ होगा तो ये क्या दे सकता है? ये कैनिजारो रिएक्शन दे सकता है। और फॉर्मेल्डिहाइड की बात करें तो एचसीएचओ भी कैनिजारो रिएक्शन दे सकता है। क्यों दे सकते हैं दोनों? क्योंकि दोनों में से किसी के पास भी अल्फा हाइड्रोजन एटम नहीं है, और जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन एटम नहीं होता वो कैनिजारो रिएक्शन दे सकते हैं। तो ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब रीजन में क्या कहा जा रहा है? Aromatic aldehydes are almost as reactive as formaldehyde. तो ये कह रहा है कि इन दोनों की जो रिएक्टिविटी होती है वो लगभग एक जैसी होती है, जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि देखो ये तो रेजोनेंस शो नहीं करता जबकि ये रेजोनेंस शो करता है, तो दोनों की रिएक्टिविटी एक जैसी नहीं हो सकती, यानी कि रीजन क्या होगा यहाँ? गलत होगा। ये गलत स्टेटमेंट है और असर्शन में जो स्टेटमेंट दिया गया है वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ से जो आंसर जाएगा वो जाएगा सी के साथ। सी यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो इसका बेस्ट, अ, ऑप्शन होगा। लास्ट क्वेश्चन, वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, और लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है एजर्शन में, aldehydes and ketones both react with Tollens reagent to form silver mirror. कौन कौन? ALDEHYDES and KETONES. तो अभी अभी पीछे आपको किसी क्वेश्चन में बताया भी है कि जो टॉलन टेस्ट होते हैं वो ALDEHYDE जो होते हैं वो तो टॉलन टेस्ट देते हैं। ALDEHYDES क्या करते हैं? टॉलन टेस्ट देते हैं। लेकिन जो KETONES होते हैं, अगर KETONES की बात करते हैं तो KETONES टॉलन टेस्ट नहीं देते हैं। लेकिन ऑप्शन में क्या कहा जा रहा है, आपका स्टेटमेंट में क्या कहा जा रहा है, aldehyde and ketone both react with Tollens reagent, यानी कि यह बात बिल्कुल गलत है। अब आगे क्या कहा जा रहा है, both aldehydes and ketones contain a carbonyl group. देखो ये बात बिल्कुल सही है। अगर हम ALDEHYDE की बात करते हैं, suppose that R C double bond O H की बात करते हैं, तो ये क्या है, यही ग्रुप आपका कार्बोनिल ग्रुप कहलाता है। और कीटोन की बात करते हैं तो कीटोन के पास भी क्या है, एक कार्बोनिल ग्रुप होता है। तो ये कह रहा है कि दोनों के पास कार्बोनिल ग्रुप है, ये बात बिल्कुल सही है, यानी कि रीजन में जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ठीक है और असर्शन में जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल गलत है। तो यहां से जो ऑप्शन बनेगा वो डी के साथ जाएगा। ठीक है, ये हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। जो आपके कोलीग्स हैं, आपके मिलने वाले हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, सबको वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि जो भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहा है उस तक ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे चैनल पर बोर्ड एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन आपको मिलते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन किए जाते हैं, और जो आपके लिए बेनिफिशियल क्वेश्चन है, जो आपके लिए यूजफुल क्वेश्चन है, जो आपके लिए यूजफुल टॉपिक है, उनको एक अच्छे मेथड में आपको एक्सप्लेन किया जाता है। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।